जय हिंद दोस्तों। तो Wazirx के अंदर फिलहाल काफ़ी लोगों के P to P buy sell and crypto withdrawal है वो ब्लॉक हो चुके हैं। अब क्यों हुए हैं उसका Solution मैंने निकाला है, क्योंकि मेरा भी ब्लॉक हो चुका है। मैंने यहाँ पर तुरंत Wazirx सपोर्ट टीम में गया और यहाँ पर निखिल जी मेरे साथ ज्वाइन भी हुए, Wazirx से निखिल जी। फिर मेरे साथ पहले तो उसने हाई हेलो किया, फिर मैंने बोला कि भाई मेरा XLM जो कॉइन है Wazirx के अंदर मैं उसको विड्रॉ करना चाहता हूँ और एक्सचेंज के अंदर क्यों विड्रॉ नहीं हो रहा है, मेरा अकाउंट क्यों ब्लॉक दिखा रहा है, मतलब कि जो विड्रॉ है वहाँ पर ब्लॉक लिखा आ रहा है। तो इसने मेरे को बोला कि सागर जी यहाँ पर आपने INR deposit किया होगा। देखो जो लोग पहले INR deposit करते फिर क्रिप्टो को खरीदते और क्रिप्टो कहीं और ट्रांसफ़र करने की कोशिश करते तो वहाँ पर ब्लॉक लिखा आएगा। उसने ये कहा कि अगर आप बैंक से डिपॉजिट करते हो Wazirx के अंदर या तो यूपीआई से डिपॉजिट करते हो Wazirx के अंदर तो तुरंत बाद आपका crypto withdrawals in P to P buy sell block हो जाएगा। इसका कहने का मतलब ये है कि Wazirx में कोई भी बंदा बैंक से INR deposit करता है या तो यूपीआई से डिपॉजिट करता है, उसका यूज बंदा ओनली क्रिप्टो को बाय एंड सेल या तो डायरेक्टली अपने बैंक अकाउंट में विड्रावल ले सकता है, वो P2P नहीं कर सकता है, क्रिप्टो को खरीद के कहीं और एक्सचेंज में ट्रांसफर नहीं कर सकता है। फिलहाल मैंने उसको ये भी बोला कि कब स्टार्ट होगा, तो इसने ये बोला था मेरे को कि भाई टीम इसके ऊपर वर्किंग कर रही है। मैंने यहाँ पर इसको पूछा था कि टीम इसके ऊपर वर्किंग कर रही है, टेलीग्राम के अंदर आपको अपडेट मिल जाएगा। तो टेंशन लेने वाली बात नहीं है, आपका अकाउंट ब्लॉक नहीं हुआ है, ओनली क्रिप्टो विड्रावल ब्लॉक किया है और P2P वाला ऑप्शन है ब्लॉक किया है, क्योंकि ये लोग ये नहीं चाहते कि अपने Wazirx से कहीं और एक्सचेंज में ट्रांसफर कर ले फंड को। ये लोग यही चाहते या तो अपना फंड Wazirx में रखो या तो अपना फंड है बैंक में विड्रावल कर लो, कहीं और ले जाना नहीं चाहते। ये वाली बात यहाँ पर बन जाती है। तो देखो ये बात मेरा लाइव हो चुका है, आपका एक्सचेंज में कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपके आईडी में कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर प्रॉब्लम है अगर आप INR यहाँ पर डिपॉजिट करते हो, डायरेक्ट क्रिप्टो डिपॉजिट करोगे तो आप विड्रावल कर पाओगे। अगर आपने INR deposit किया बैंक की मदद से, यूपीआई की मदद से, तो फिर आपका जो ब्लॉक हो जाएगा क्रिप्टो विड्रावल और P2P। अब आप समझ सकते हो, इतनी सी बात मेरे साथ ये हुई है क्योंकि काफ़ी लोगों के चैट मैं देख रहा था, कमेंट देख रहा था कि भाई कुछ प्रॉब्लम है। तो मैंने यहाँ पर INR से काफ़ी टाइम पहले एक डिपॉजिट किया था, फिर मैंने स्टीलर खरीदा, विड्रॉ करने की कोशिश की तो ब्लॉक लिखा आ रहा है। फिलहाल मैं दिखाता हूँ थोड़ा सा कि किस तरीके से लिखा आ रहा है। अब मैंने यहाँ पर INR deposit किया था एक हज़ार रुपये, उसके बाद मैंने यहाँ पर स्टीलर को खरीदा, फिलहाल नौ सौ तीन रुपये के स्टीलर है। अब मैं इसको विड्रॉ करने जाता हूँ, जैसे यहाँ पर मैंने विड्रॉ पे क्लिक किया, फिर यहाँ पर मैं एड्रेस डाल दूंगा, मेमो में मैं कुछ भी लिख देता हूँ क्योंकि मेमो कुछ रिक्वायर्ड नहीं है। ऑल यहाँ पर करेंगे और यहाँ पर हम लिख देंगे विड्रॉ। अब हम इसको यहाँ पर टिक करके प्रोसेस करेंगे। जैसे यहाँ पर खींचेंगे तो ऊपर देखो ब्लॉक लिखा आ रहा है कि भाई आपका जो विड्रावल है वो ब्लॉक हुआ है, अकाउंट ब्लॉक नहीं हुआ है। तो अब आप विड्रॉ नहीं कर सकते हो क्योंकि मैंने यहाँ पर यूपीआई की मदद से डिपॉजिट किया है। एक काम कर सकता हूँ कि अपना जो स्टीलर है उसको बेच सकता हूँ और जो मेरे को आईएनआर यहाँ पर मिलेगा उसको अपने बैंक अकाउंट के अंदर विड्रॉ ले सकता हूँ। यही एक रास्ता है। Wazirx नहीं चाहता कि ये फंड कहीं और एक्सचेंज के अंदर जाए, कहीं और ट्रांसफ़र हो जाए। आपने यहाँ पर आईएनआर डिपॉजिट किया है तो यहाँ पर ही काम करो, यहाँ पर ही बाइंग सेलिंग करो और यहाँ से डायरेक्टली अपने बैंक में पैसा निकालो। ये वाली बात यहाँ पर बन जाती है। अब आपको समझ में आ रहा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब करना। ऐसे भी हम Wazirx की कंटिन्यू अपडेट पहले से डालते हैं और आगे भी डालते रहेंगे, तो शेयर भी कर देना, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। Wazirx में तकलीफ हो रहा है, प्रॉब्लम आ रही है तो एक एक्सचेंज और है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, वर्ल्ड का लार्जेस्ट एक्सचेंज Binance, उसका यूज आप स्टार्ट कर सकते हो। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।